Hello everyone, welcome back to my YouTube channel mindwave classes. इस वीडियो में RPF constable का 17 जनवरी का शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन पेपर देखेंगे। सबसे पहले मैथ्स के 35 क्वेश्चंस cover करेंगे, इसके बाद रीजनिंग के 35 क्वेश्चन और लास्ट में जीके के 50 क्वेश्चंस cover करेंगे। टोटल इस क्वेश्चन पेपर में 120 क्वेश्चंस हैं। तो यहाँ पर देखिएगा मैथ्स का क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 86 से स्टार्टिंग है। यहाँ पर देखिए 15% प्रतिवर्ष रुपए में की वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से अठारह हज़ार रुपये की राशि पर दो साल की अवधि के लिए प्राप्त राशि प्राप्त करें। तो यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले तो रेट दिया हुआ पंद्रह परसेंट, तो पंद्रह परसेंट की वैल्यू यहाँ पर लिखेंगे। देखिए पंद्रह बटे सौ होगा, तो कैंसिल आउट करेंगे पाँच से, पाँच तीन पंद्रह, यहाँ पर बीस पंचे सौ, अर्थात बीस यहाँ पर प्रिंसिपल हो जाएगा और तीन इसमें जोड़ देंगे प्लस करेंगे तो तेईस हो जाएगा अमाउंट। तो देखिए यहाँ पर दो साल की अवधि दिया है तो यहाँ पर स्क्वायर कर लेते हैं। तो प्रिंसिपल और अमाउंट मिश्र धन दोनों का आप रेशियो यहाँ पर फाइंड करेंगे। तो यहाँ बीस का स्क्वायर चार सौ यहाँ प्रिंसिपल होगा और यहाँ पर तेईस का स्क्वायर पाँच सौ उनतीस होता है, ये अमाउंट हो जाएगा। अब चार सौ बराबर वैल्यू दिया है यहाँ पर देखिए अठारह हज़ार रुपये, तो इसको लिखेंगे चार सौ बराबर अठारह हज़ार रुपये। तो यहाँ से एक बराबर पहले निकालते हैं तो जीरो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। फिर देखिए चार एक कम चार, यहाँ पर चार चौक सोलह, चार पंचे बीस, एक बराबर पैंतालीस वैल्यू फाइंड होगी। अब यहाँ से आपको निकालना है पाँच सौ उनतीस की वैल्यू, क्योंकि यहाँ पर दो साल बाद प्राप्त राशि मिश्र धन के बराबर होती है। तो ये देखिए प्रिंसिपल था, ये अमाउंट है, तो पाँच सौ उनतीस बराबर जब निकालना तो पाँच सौ उनतीस गुणे पैंतालीस करेंगे। तो यहाँ पर देखिए गुणनफल आप यहाँ पर गुणा कर लेंगे, गुणनफल आएगा तेईस हज़ार आठ सौ पाँच। यहाँ पर आप मल्टीप्लाई कर लेंगे तेईस हज़ार आठ सौ पाँच प्राप्त होगा। ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक धातु के टुकड़े की कीमत 115 से बढ़कर एक सौ अड़तीस रुपये हो गई, वृद्धि का प्रतिशत ज्ञात करें। प्रतिशत में फाइंड करना है। देखिए पहले 115 था और ये बढ़ करके 138 हो गया। तो सबसे पहले देखें कि कितने की वृद्धि हुई, तो यहाँ पर वृद्धि हुई है, दोनों का डिफरेंस तेईस आएगा, तेईस की वृद्धि हुई। तो आपको प्रतिशत में फाइंड करना है परसेंट में, तो तेईस ऊपर लिखेंगे और ये जो वृद्धि हुई तो 115 में हुई तो 115 नीचे आएगी वैल्यू, इंटू करेंगे हंड्रेड, तो तेईस एक कम तेईस, तेईस पंचे एक सौ पंद्रह, फिर पाँच एक कम पाँच, यहाँ बीस पंचे सौ, तो प्रतिशत वृद्धि होगी बीस प्रतिशत की। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब पैंतालीस हज़ार तीन सौ बयालीस को नौ से विभाजित किया जाता है तो शेष क्या बचेगा। यहाँ पर ध्यान देंगे, पहले नौ से विभाज्यता का नियम होता है कि संख्या को नौ बनाना है। तो यहाँ पर देखिए चार पाँच नौ, फिर यहाँ पर तीन चार सात, सात दो नौ, नौ नौ ये पूरी बन रही है, अर्थात शेष जीरो आएगा, ये नौ से पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा। विकल्प सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
एक बॉक्स में पेन, पेंसिल और इरेजर तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में है। ये संख्या का देखिए अनुपात दिया है। यदि पेन, पेंसिल और इरेजर की कीमतें क्रमशः तीन, दो और दो हैं तो और बॉक्स की लागत नब्बे है टोटल, तो बॉक्स में पेन की संख्या खींचें। यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले लिख लेते हैं पेन, पेंसिल, यहाँ पर अलग अलग यहाँ पर दिया हुआ है पेन, पेंसिल और यहाँ पर इरेजर है, थर्ड नंबर में यहाँ पर इरेजर। अब इसमें देखिए संख्या का अनुपात दिया है तीन अनुपात दो अनुपात एक, तो यहाँ लिखेंगे तीन अनुपात दो अनुपात एक, ये संख्या का अनुपात है। और यहाँ पर एक एक पेन, पेंसिल और इरेजर की कीमत दिया है, तो यहाँ पर लिखेंगे तीन, दो और दो। अब आपस में यहाँ पर गुणा करेंगे तो कुल कीमत आएगी पेन, पेंसिल और इरेजर की। पेन की कुल कीमत तीन तरह का नौ हो जाएगी, पेंसिल की दो दूनी चार हो जाएगी और एक दूनी दो यहाँ पर दो इरेजर की हो जाएगी, ये अनुपात में आएगा। अब देखिए यहाँ पर टोटल कीमत लागत दिया है नब्बे, यहाँ पर टोटल देखेंगे तो नौ चार तेरह, तेरह दो पंद्रह, पंद्रह अनुपात की वैल्यू नब्बे के बराबर है, तो पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे, एक अनुपात की छः हो गई। अब कह रहा कि पेन की संख्या ज्ञात करें, तो पेन की संख्या अनुपात में तीन है, तो जब आप पेन की संख्या निकालेंगे तो तीन से गुणा करेंगे छः में, क्योंकि एक अनुपात की वैल्यू छः है तो तीन अनुपात की तिछंग अठारह हो जाएगी, तो पेन की संख्या अठारह होगी। ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। और तीन का डायरेक्ट मल्टीपल आप देख सकते थे यहाँ पर, इसको आप डायरेक्ट भी बता सकते हैं, तीन का केवल मल्टीपल देख लेना था, तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन दिया हुआ है डी नंबर अठारह होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न पंक्तियां परीक्षा में पात्र उम्मीदवारों की संख्या का प्रतिशत दिखाती हैं जो 2001 से 2006 के दौरान 6 साल की अवधि के दौरान उपस्थित उम्मीदवारों की कुल संख्या की तुलना में है। यहाँ पर देखिए फिगर को देख के फिर इसके बाद प्रश्न का उत्तर देना है, डायग्राम यहाँ पर बना हुआ है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए वर्षों में से किस जोड़े में पात्र उम्मीदवारों के प्रतिशत में कम प्रतिशत अंतर था, सबसे न्यूनतम अंतर किस जोड़े में दिया हुआ है। तो देखिए विकल्प का सहारा लेंगे तो 2003 से 2004 में देखें तो देखिए 2003 में दिया हुआ है उनसठ और 2004 में दिया हुआ है 60, ये यहाँ पर दिया हुआ है। तो उनसठ साठ में अंतर हो जाएगा प्रतिशत का एक परसेंट, न्यूनतम अंतर यहीं पर है, बाकी में डिफरेंस बहुत ज़्यादा ज़्यादा है, तो इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन है, तो इसको अंश और हर दोनों अलग अलग सॉल्व करेंगे। तो अंश में देखिए सबसे पहले भाग करेंगे तो पाँच सौ बावन भागे चौबीस, तो देखिए चौबीस एक कम चौबीस, यहाँ पर चौबीस दूनी अड़तालीस, फिर सात बहत्तर, चौबीस तिहाई बहत्तर, चौबीस से भाग करने पर तेईस आया। नीचे भी यहाँ पर देखिए पहले भाग कर लेते हैं आपस में, तो तेईस से भाग करेंगे इसमें तो चौबीस बार जाएगा। तो देखिए अब इसको सॉल्व करते हैं, तो यहाँ तेईस इंटू तेईस और यहाँ प्लस तेईस, तो तेईस ऊपर कॉमन हो जाएगा, तो ब्रैकेट में देखिए ये तेईस बचेगा यहाँ पर और प्लस यहाँ पर वन बचेगा, जब तेईस कॉमन लेंगे तो यहाँ वन बचेगा। और नीचे यहाँ पर देखिए चौबीस में जब एक घटाएंगे तो यहाँ भी तेईस होगा, तो तेईस तेईस कैंसिल आउट हो गया, तो आंसर हो जाएगा तेईस एक चौबीस, यही इसका आंसर है, ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम और राज चार अनुपात पाँच के अनुपात में है, यदि उनकी आयु का योग 126 है तो उन्हें उनकी आयु से अलग करें, मतलब दोनों का अंतर फाइंड करना है। तो पहले यहाँ पर लिख लेते हैं, राम और राज दोनों की आयु का अनुपात यहाँ पर दिया है चार अनुपात पाँच, लेकिन यहाँ पर देखिए अनुपात में टोटल हो रहा है यहाँ पर पाँच चार नौ और नौ अनुपात की वैल्यू दिया है 126। तो यहाँ पर जब कैंसिल आउट करेंगे नौ से तो देखिए नौ एक कम नौ, यहाँ नौ एक कम नौ, नौ चौको छत्तीस, यहाँ पर एक अनुपात की वैल्यू चौदह आएगी। तो देखिए उनकी आयु से अलग करना है, यानी इनके बीच का अंतर फाइंड करना, तो अंतर एक का ही है और एक बराबर आ गया है चौदह वर्ष, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाँच बटे चार प्लस तीन बटे पाँच माइनस नौ बटे दस को सरल करना है। देखिए यहाँ पर चार पाँच और दस का एलसीएम होता है बीस, तो यहाँ पर सबको बीस के इक्वल करेंगे तो चार पाँच में पाँच का गुणा करेंगे बीस बनाना है, तो यहाँ भी पाँच का गुणा करेंगे, अंश और हर दोनों में करेंगे। फिर पाँच को बीस बनाना तो चार का गुणा, तो अंश और हर यहाँ भी कर लेंगे, और दस को बीस बनाना तो दो का गुणा यहाँ और दो का गुणा ऊपर। देखिए यहाँ पर नीचे तो बीस आ गया सभी में, तो यहाँ पर हर में बीस हो जाएगा, अंश में पाँच पचम पच्चीस फर्स्ट वैल्यू हो गई प्लस सेकेंड वैल्यू हो जाएगी तीन चौक बारह, और फिर इसके बाद माइनस है तो माइनस नौ दूनी अठारह। अब देखिए पच्चीस और बारह जब जोड़ेंगे तो सैंतीस, और सैंतीस में अठारह घटाएंगे तो यहाँ पर वैल्यू बचेगी, आप यहाँ पर माइनस कर लेंगे उन्नीस और भाग करना है बीस से। तो यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले उन्नीस बटे यहाँ पर बीस को लिख सकते हैं दो इंटू दस, तो जब दो से इसको पहले कैंसिल आउट करेंगे तो दो नहीं अठारह, फिर इसके बाद एक दस हुआ तो दो पंचे दस, तो यहाँ पर नाइन पॉइंट फाइव आएगा। अभी दस से और भाग करना है तो देखिए दशमलव यहाँ खिसक जाएगा एक अंक और, तो जीरो पॉइंट नाइन फाइव आएगा। आप डायरेक्ट भी भाग कर सकते हैं, तो जीरो पॉइंट नाइन फाइव इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समबाहु त्रिभुज सेंटीमीटर स्क्वायर में क्षेत्रफल फाइंड करना है और एक भुजा की लंबाई तीस सेंटीमीटर दी हुई है। तो यहाँ पर देखिए समबाहु त्रिभुज का एरिया होता है, यहाँ पर डायरेक्ट पहले फार्मूला लिख लेते हैं, रूट तीन बटे चार इंटू भुजा स्क्वायर। अब भुजा की वैल्यू दिया है तीस, तो यहाँ पर देखिए रूट तीन बटे चार इंटू तीस स्क्वायर यहाँ पर करेंगे, मतलब तीस इंटू तीस, यहाँ दो बार लिखना होगा। फिर कैंसिल आउट करेंगे, दो दूनी चार, पंद्रह दूनी तीस, दो से कैंसिल आउट होगा, फिर दो एक कम दो, यहाँ पर पंद्रह दूनी तीस, तो पंद्रह का वर्ग होता है दो सौ पच्चीस, पंद्रह इंटू पंद्रह, यहाँ दो सौ पच्चीस इंटू स्क्वायर रूट तीन हो जाएगा, बगल में तीन लिखेंगे, सेंटीमीटर स्क्वायर, यही इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर इसका थर्ड करेक्ट है। यहाँ पर देखिए रूट तीन लगा हुआ है सभी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच संख्याओं का औसत 113 है, तो यहाँ पर पहले लिख लेते हैं पांच संख्याओं का एवरेज 113। फिर कह रहा है कि एक संख्या के औसत से अधिक होने के बाद भी औसत वही रहता है, मतलब एक संख्या यहाँ बढ़ रही है तो यहाँ पर छः हो गई, तो औसत यहाँ पर ज्यों का त्यों 113 ही है, यहाँ पर वृद्धि नहीं होगी, यहाँ पर शून्य हो जाएगा प्लस।
अब देखिए पता करें कि उसमें कितना नंबर गिरा है, मतलब वो संख्या जो वृद्धि हुई तो वो संख्या की वैल्यू फाइंड करना है। तो यहाँ पर प्लस वन है और यहाँ प्लस जीरो है, तो इस एक का गुणा एक सौ तेरह से कर लेते हैं, ये इसका तरीका है। तो एक सौ तेरह एक कम एक सौ तेरह और शून्य का गुणा पाँच से कर लेते हैं, तो देखिए पाँच शून्य शून्य, ये, ये दोनों को जोड़ेंगे तो एक सौ तेरह ही होगा, मतलब जो संख्या वृद्धि हुई है वो एक सौ तेरह ही होगी। ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन दिया हुआ है, तो सबसे पहले अंदर वाला ब्रैकेट सॉल्व करेंगे। बाईस में जब यहाँ पर सात घटाएंगे तो वैल्यू बचेगी पंद्रह। अब देखिए माइनस लगा हुआ है तो बत्तीस माइनस पंद्रह कर लेंगे तो यहाँ पर वैल्यू बचेगी बत्तीस में पंद्रह घटाने पर सत्रह, और सत्रह में जब नौ जोड़ेंगे प्लस करेंगे तो सत्रह नौ छब्बीस होता है, और फिर लास्ट में बयालीस माइनस छब्बीस करना है तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी सोलह, यहाँ पर बयालीस माइनस छब्बीस सोलह होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यक्स बराबर zero point five seven four seven four seven four, देखिए रिपीट हो रहा है, यक्स का अंश ज्ञात करें। सबसे पहले तो यहाँ पर यक्स बराबर लिखेंगे, देखिए यहाँ पर जीरो पॉइंट फाइव छोड़ करके और सेवन फोर रिपीट हो रहा है तो सेवन फोर में ये बार का सिंबल लगा देते हैं। अब इस वैल्यू को लिखेंगे, देखिए यहीं पर पाँच सौ चौहत्तर पहले पूरी संख्या में जिस संख्या में सिंबल नहीं लगा इसको घटाते हैं, जो छोटी हुई संख्या है ऊपर लिखेंगे अंश में, और नीचे दो संख्या में बार का सिंबल है तो डबल नाइन आएगा, और एक संख्या छूटी तो इसके बदले शून्य आएगा। तो इस तरह से ये वैल्यू देखिए कन्वर्ट हो जाएगी। पाँच चौहत्तर में जब पाँच घटाएंगे तो यहाँ पाँच सौ उनसठ आए, सॉरी उनहत्तर आएगा और बटे हो जाएगा नौ सौ नब्बे, यही इसका आंसर होगा। आ, देखिए अंश इसका पता करना था तो पाँच सौ उनहत्तर बटे नौ सौ नब्बे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छः सौ पचास मीटर लंबे पुल के एक छोर पर सिग्नल को पूरा करने में एक ट्रेन को सत्ताईस सेकंड लगते हैं। अगर उस ट्रेन को उस पुल को पार करने में बानवे सेकंड का समय लगता है तो उस ट्रेन की लंबाई ले मीटर में। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो आपको स्पीड फाइंड कर लेना है, इसका तरीका है स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपान टाइम। तो यहाँ पर देखिए डिस्टेंस हो जाएगा छः सौ पचास मीटर, क्योंकि ये किसी भी खंभे को या सिग्नल को पार करेगी तो उस टाइम पर ट्रेन की लंबाई ही टोटल दूरी होती है। तो डिस्टेंस यहाँ पर लिख लेंगे छः सौ पचास और समय का अंतर यहाँ पर लिख लेंगे दोनों का डिफरेंस। तो बानवे माइनस सत्ताईस यहाँ पर देखिए यहाँ पर घटाएंगे जब बानवे में सत्ताईस तो यहाँ पर बचेगी वैल्यू पैंसठ, यहाँ पर घटा लेंगे तो पैंसठ एक कम पैंसठ, पैंसठ दहम छः सौ पचास, तो ये स्पीड आ जाएगी दस मीटर प्रति सेकेंड। अब आपको फाइंड करना है यहाँ पर ट्रेन की लंबाई। तो यहाँ पर ट्रेन की लंबाई अब देखिए यहाँ पर लिखी, सॉरी यहाँ पर तो ये पुल की लंबाई दिया था, ट्रेन की लंबाई अब फाइंड करना है। तो ट्रेन की लंबाई हो जाएगी यहाँ पर डिस्टेंस के इक्वल, तो डिस्टेंस इक्वल टू होता है स्पीड इंटू टाइम। स्पीड यहाँ पर देखिए फाइंड कर चुके हैं 10 मीटर पर सेकेंड और इंटू टाइम यहाँ पर दिया है देखिए 27 सेकेंड। जब किसी सिग्नल को पार करती है कोई ट्रेन तो उस टाइम पर ट्रेन की लंबाई ही टोटल दूरी होती है। यहाँ पर देखिए जो 650 मीटर पुल की लंबाई थी यही यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी डिस्टेंस की स्टार्टिंग कंडीशन में। यहाँ पर अब देखिए ट्रेन की लंबाई फाइंड करना तो स्पीड इंटू टाइम, स्पीड यहाँ पर फाइंड कर चुके हैं और टाइम की वैल्यू आपको 27 सेकंड लेना है, तो 27 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 270 मीटर ये मी, मीटर में आएगी ट्रेन की लंबाई। यही इसका तरीका है, शॉर्टकट तरीका। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पर एक बार पुनः देखिएगा, ट्रेन की लंबाई यहाँ नहीं दिया था तो यहाँ यक्स मान लेते हैं, और जब किसी पुल को पार करती है कोई ट्रेन तो उस टाइम पर पुल सहित ट्रेन की लंबाई हो जाती है यक्स प्लस यहाँ पर देखिए 650। तो ये दो दूरी यहाँ पर मिल गई आपको और यहाँ पर दो समय दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए स्पीड इक्वल टू होता है दूरी का अंतर बटे समय का अंतर। तो फर्स्ट दूरी यक्स प्लस 650 है और माइनस सेकेंड दूरी हो जाएगी यहाँ पर यक्स और बटे समय का डिफरेंस यहाँ पर नब्बे बानवे और सॉरी सत्ताईस घटाएंगे तो यहाँ पर पैंसठ सेकेंड आएगा। अब ये माइनस और प्लस कैंसिल आउट हो जाएगा, पैंसठ एक कम पैंसठ, पैंसठ दहम छः सौ पचास। इस प्रकार से 10 मीटर पर सेकेंड ये आपकी स्पीड इस तरह फाइंड कर लेंगे। अब डिस्टेंस निकालना है तो देखिए जब कोई ट्रेन किसी सिग्नल को पार करती है तो उस टाइम पर ट्रेन की लंबाई ही दूरी होती है और इस टाइम पर देखिए दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय यानी स्पीड इंटू टाइम। अब स्पीड यहाँ पर तो 10 मीटर पर सेकेंड आ गई है तो 10 हो जाएगी और टाइम यहाँ पर देखिए सिग्नल को पार करने में 27 सेकेंड का टाइम लगता है तो 27 इस वैल्यू से आप फाइंड करेंगे तो सत्ताईस दशमलव दो सौ सत्तर मीटर हो जाएगी ट्रेन की लंबाई। तो इस तरह आपको फाइंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दुकानदार ने एक आइटम एक सौ चार रुपये में खरीदा और उसे अठहत्तर रुपये में बेचा, नुकसान का प्रतिशत ज्ञात कीजिए, प्रतिशत में फाइंड करना है। देखिए एक सौ चार में खरीदा और अठहत्तर में बेचा तो यहाँ पर दोनों का डिफरेंस देखेंगे तो 26 का आएगा अंतर और 26 का नुकसान हुआ किस पर हुआ 104 पर। तो आपको परसेंट में फाइंड करना तो 26 ऊपर वैल्यू लिखेंगे, 104 नीचे, इंटू करेंगे 100। तो देखिए 26 एक कम 26, 26 चौको 104, फिर 4 से कैंसिल आउट करेंगे 4 एक कम 4, 25 चौको 100। तो यहाँ पर नुकसान का प्रतिशत होगा 25%। तो इसका ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ट्रेन 33 मीटर प्रति सेकंड तेज चलती है और 11 सेकंड में वह एक संकेत को पार कर जाती है। संकेत का मतलब यहाँ सिग्नल से होगा। फिर ट्रेन की लंबाई खींचे मीटर में। तो यहाँ पर देखिए जब कोई ट्रेन किसी सिग्नल पोस्ट को पार करे उस टाइम पर ट्रेन की लंबाई ही दूरी होती है और यहाँ पर डिस्टेंस इक्वल टू दूरी का फार्मूला लिखेंगे, डिस्टेंस इक्वल टू होता है स्पीड इंटू टाइम। स्पीड दिया हुआ देखिए क्वेश्चन में 33 मीटर प्रति सेकेंड और इंटू टाइम दिया है ग्यारह सेकेंड, तो इंटू ग्यारह करेंगे तो यहाँ पर देखिए वैल्यू आ जाएगी ग्यारह तेईस तैंतीस की तीन हासिल तीन, ग्यारह तेईस तैंतीस, तैंतीस तीन छत्तीस, तीन सौ तिरसठ मीटर हो जाएगा। तो यहाँ पर ट्रेन की लंबाई होगी, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रसोई गैस सिलेंडर की कीमत चार सौ छप्पन रुपये से बढ़कर पाँच सौ सत्तर रुपये हो गई है। एलपीजी सिलेंडरों पर खर्च होने वाली राशि को कम करने के लिए कितने प्रतिशत की खपत होनी चाहिए प्रतिशत में? तो जब भी इस टाइप का प्रश्न आए तो पहले यहाँ पर लिखेंगे, पहले था कीमत चार सौ छप्पन और ये बढ़ के हो गया पाँच सौ सत्तर। तो देखिए यहाँ पर वृद्धि जो दोनों का डिफरेंस आएगा वही वृद्धि होगी। तो दोनों को आप माइनस करेंगे आपस में, तो यहाँ पर घटाने पर वैल्यू प्राप्त होगी एक सौ चौदह, ये वृद्धि हुई। लेकिन यहाँ पर प्रतिशत कमी यहाँ पर फाइंड करना है, तो कितने परसेंट की कमी होगी। तो जब भी प्रतिशत कमी फाइंड करना होता है तो 114 ऊपर लिखेंगे वैल्यू और ये जो परिवर्तित मान है इसको लिखते हैं नीचे 570 इंटू करेंगे 100। तो देखिए यहाँ पर ये जाएगा पाँच बार, एक सौ चौदह पंचे होता है पाँच सौ सत्तर, फिर पाँच एक कम पाँच, यहाँ पाँच दूनी दस, बीस पंचे सौ, तो यानी ट्वेंटी परसेंट का कमी करना होगा। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारह प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से पाँच वर्षों के लिए सामान्य ब्याज में निवेश करने के बाद अर्जित ब्याज सैंतीस सौ बीस रुपये है, इसलिए निवेश की गई राशि रुपए में खोजें। यहाँ पर प्रिंसिपल फाइंड करना है। पहले तो एस आई आप प्रतिशत में निकालेंगे तो एस आई इक्वल टू होता है रेट इंटू टाइम, तो बारह इंटू पाँच करेंगे तो प्रतिशत में साधारण ब्याज हो जाएगा बारह पंचे साठ प्रतिशत, और यही साठ प्रतिशत की वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है सैंतीस सौ बीस, तो लिख लेते हैं साठ प्रतिशत बराबर सैंतीस सौ बीस। आपको हंड्रेड परसेंट की वैल्यू फिर इसके बाद फाइंड करना है, क्योंकि धनराशि अर्थात प्रिंसिपल सौ प्रतिशत होता है। तो यहाँ पर देखिए जीरो जीरो पहले कैंसिल आउट करेंगे, छः एक कम छः, यहाँ पर छः छः छत्तीस, फिर एक बारह हुआ, छः दूनी बारह, एक प्रतिशत की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर बासठ। तो जब एक प्रतिशत की बासठ है तो सौ प्रतिशत की निकालना है तो सौ इंटू बासठ करेंगे तो यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी बासठ सौ, यही इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयत की चौड़ाई 35 सेंटीमीटर है और इसका कान, कान का मतलब कर्ण है यहाँ पर इक्यानवे सेंटीमीटर, तो इसकी परिधि अर्थात परिमाप सेंटीमीटर में ज्ञात करें। सबसे पहले एक आयत बना लेते हैं और यहाँ पर देखिए आयत की चौड़ाई दिया है 35, तो आयत की चौड़ाई 35 और कर्ण दिया है इक्यानवे, आपको लंबाई फाइंड करना है। तो यहाँ पर समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय होती है, तो सबसे पहले तो एक ट्रिपलेट आप यहाँ पर देख लीजिए, ट्रिपलेट एक होती है यहाँ पर पाइथागोरस की पाँच बारह तेरह, पाँच बारह तेरह। अब देखिए यहाँ पर तेरह से इक्यानवे हो गया, एक कर्ण है तो तेरह सते इक्यानवे, सात का मल्टीप्लाई करेंगे और चौड़ाई यहाँ पर ये वाली कहलाएगी पाँच सते पैंतीस। तो देखिए यहाँ पर ट्रिपलेट यही वाली होगी, इसमें सात गुना करते जाएंगे तो बारह का सात गुना करेंगे तो बारह सते चौरासी यहाँ पर हो जाएगी लंबाई, तो पैंतीस चौरासी इक्यानवे, इस तीन भुजाएं हो जाएंगी। तो पैंतीस दिया है, ये चौरासी हो जाएगी। आपको चौड़ाई और लंबाई दोनों फाइंड करना है। इसके बाद परिधि निकालेंगे तो परिमाप होता है या परिधि बराबर आयत का, तो आयत की परिधि या परिमाप बराबर दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई, लंबाई चौरासी चौड़ाई पैंतीस है तो यहाँ पर लिख लेंगे चौरासी प्लस पैंतीस। अब दोनों को आप जोड़ेंगे प्लस कर लेंगे यहाँ पर तो पाँच चार नौ आठ तीन ग्यारह एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस का जब दो से गुणा करेंगे तो यहाँ दो सौ अड़तीस आ जाएगा और सेंटीमीटर में आएगा ये, तो यही परिधि हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें जो चौवन और इक्यासी में चल सकती है। यहाँ पर बड़ी संख्या कह रहा है तो अर्थात चौवन इक्यासी का एच सी एफ फाइंड करना, वो भी अंतर विधि से। दोनों का डिफरेंस देखेंगे तो ग्यारह में चार घटाएंगे तो यहाँ सात बचेगा वैल्यू, और यहाँ पर पाँच सात में पाँच घटाएंगे दो सत्ताईस। देखिए अंतर सत्ताईस आया। अब सत्ताईस का भाग देखिए दोनों में जाएगा, चौवन में भी और इक्यासी में। सत्ताईस दूनी चौवन, सत्ताईस तीन इक्यासी, अर्थात एच सी एफ सत्ताईस ही होगा। यदि अंतर का भाग दोनों में जा रहा है तो अंतर ही एच सी एफ होता है। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न पंक्तियां परीक्षा में देखिए यहाँ पर दिया गया है, निम्न पंक्तियां परीक्षा में पात्र उम्मीदवारों की संख्या का प्रतिशत दिखाती है जो 2001 से 2006 के दौरान 6 साल की अवधि के दौरान उपस्थित उम्मीदवारों की कुल संख्या की तुलना में है। यदि 2003 और 2005 में उपस्थित उम्मीदवारों की कुल संख्या पचासी हज़ार से अधिक थी तो इन दोनों वर्षों के सामूहिक रूप से योग छात्रों की कुल संख्या रिक्त स्थान थी। अब यहाँ पर 2003 और 2005 की यहाँ पर बात कर रहा है, तो देखिए यहाँ पर पर्याप्त जानकारी नहीं दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक विशिष्ट राशि को छः अनुपात पाँच के अनुपात में दो भागों में विभाजित किया गया है। यदि पहला भाग अड़तालीस रुपये का है तो कुल राशि रुपए में निकाली जाती है। तो टोटल राशि आपको फाइंड करना है। देखिए पहला भाग अनुपात में छः है और ये छः बराबर लिखा है, देखिए यहाँ पर दिया हुआ है अड़तालीस, तो छः एक कम छः, छः अट्ठे अड़तालीस, इसको कैंसिल आउट करेंगे आठ बार जाएगा। तो कह रहा कि कुल राशि कितनी है, तो कुल राशि अनुपात में छः और पाँच ग्यारह है, तो ग्यारह बराबर आपको निकालना है, तो ग्यारह इंटू आठ करेंगे, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, कुल राशि अट्ठासी हो जाएगी। ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 सेंटीमीटर और 26 सेंटीमीटर लंबाई वाले, यहाँ पर देखिए सेंटीमीटर स्क्वायर में की परिधि वाले समभुज का क्षेत्रफल निकाले। यहाँ पर देखिए दो भुजाएं दिया हुआ है, तो आधार और ऊंचाई, आपको यहाँ पर एरिया फाइंड करना है। तो एरिया इक्वल टू होता है त्रिभुज का एरिया एक बटे दो गुणे आधार गुणे लंबाई। तो आधार दिया है देखिए 25 और ऊंचाई या लंबाई यहाँ पर 26 ले लेंगे। आप कैंसिल आउट करेंगे, दो एक कम दो, तेरह दूनी छब्बीस। तो अब यहाँ पर मल्टीप्लाई करना तो तेरह पच्चीस पैंसठ कि यहाँ पर पाँच हासिल छः, फिर तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस छः बत्तीस होता है, तो यहाँ तीन सौ पच्चीस सेंटीमीटर हो जाएगा स्क्वायर में, सेंटीमीटर स्क्वायर होगा एरिया। यहाँ पर एरिया फाइंड करना है सेंटीमीटर स्क्वायर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई वस्तु एक सौ सत्रह रुपये में बेची जाती है तो उस पर दस प्रतिशत की हानि होती है, उस वस्तु का क्रय मूल्य निकालें। तो यहाँ पर ध्यान देंगे सीपी हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है और जब दस परसेंट की हानि पर बेचेंगे तो एसपी हो जाएगा नाइन्टी परसेंट। ये आप यहाँ पर दोनों पहले लिख लेंगे सीपी और एसपी परसेंटेज में। अब देखिए यहाँ पर एक सौ सत्रह रुपये विक्रय मूल्य दिया है और जबकि प्रतिशत में नब्बे प्रतिशत है, तो नब्बे प्रतिशत बराबर यहाँ पर लिखेंगे एक सौ सत्रह। आपको फाइंड करना है क्रय मूल्य अर्थात हंड्रेड परसेंट की वैल्यू। तो देखिए सौ परसेंट की यहाँ पर फाइंड करना है। तो सबसे पहले जीरो जीरो कैंसिल आउट कर लेते हैं, फिर नौ एक कम नौ, यहाँ पर देखिए तेरह बार जाएगा, नौ एक कम नौ, नौ त्रिक सत्ताईस, तेरह नहीं एक सौ सत्रह होता है। तो जब एक बराबर यहाँ पर देखिए दस, एक से दस बनाना है तो दस का गुणा, तो यहाँ पर भी दस का गुणा कर देंगे तो तेरह दाम एक सौ तीस हो जाएगा, अर्थात सौ परसेंट की वैल्यू एक सौ तीस होगी, तो क्रय मूल्य एक सौ तीस होगा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक चतुर्भुज की भुजाएं दो अनुपाते तीन अनुपाते चार अनुपाते पाँच के अनुपात में है और परिधि या परिमाप 112 सेंटीमीटर है। सबसे छोटा पक्ष ज्ञात कीजिए सेंटीमीटर। पक्ष का मतलब यहाँ भुजा से है, तो यहाँ पर देखिए अनुपात दिया हुआ है चारों भुजाओं का, तो अनुपात का योग निकाल लेंगे तो यहाँ पर दो तीन चार चार आठ पाँच तेरह, और ये तेरह अनुपात की वैल्यू दिया हुआ है एक सौ बारह। तो यहाँ पर जब तेरह अनुपात, सॉरी यहाँ पर चौदह होगा, पाँच चार नौ तीन बारह दो चौदह, चौदह अनुपात की वैल्यू एक सौ बारह है, तो चौदह एक कम चौदह, चौदह अट्ठे एक सौ बारह, एक अनुपात की वैल्यू हो जाएगी आठ। कह रहा कि सबसे छोटी भुजा ज्ञात करें, सबसे छोटी भुजा दो है, तो जब दो बराबर निकालना तो दो इंटू आठ करेंगे, दो अट्ठे सोलह, सबसे छोटी भुजा दो सौ सोलह सेंटीमीटर होगी। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दुकानदार ने अस्सी रुपये में एक आइटम खरीदा और उसे सौ रुपये में बेच दिया, तो लाभ का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखिए प्रतिशत में ही फाइंड करना है, तो सी पी अस्सी रुपये है और विक्रय मूल्य एस पी सौ रुपये है, तो देखिए सी पी एस पी यहाँ पर पहले लिख लेते हैं। अब देखिए अस्सी से सौ हो गया, मतलब लाभ होगा बीस का, तो आपको प्रतिशत में फाइंड करना है, तो देखिए क्रय मूल्य पर ही लाभ होता है, तो ये बीस ऊपर लिखेंगे और क्रय मूल्य नीचे लिखेंगे, इंटू करेंगे हंड्रेड। तो यहाँ देखिए बीस एक कम बीस, बीस चौक अस्सी, फिर चार एक कम चार, पच्चीस चौको सौ, तो यहाँ पर पच्चीस परसेंट का लाभ होगा। ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतियोगिता जीतने के लिए स्वामी को चार परीक्षाओं में औसतन अस्सी अंक चाहिए। तो यहाँ पर देखिए पहले तीन परीक्षाओं के उसके अंक अड़सठ, अठहत्तर, अठासी है, तो प्रतियोगिता जीतने के लिए उसके चौथे टेस्ट में कितने अंक मिलने चाहिए। देखिए प्रथम चार चार परीक्षाओं का औसत दिया अस्सी, तो कुल निकाल लेंगे चार परीक्षाओं का कुल अंक, तो चार इंटू अस्सी करेंगे, फिर माइनस कर देंगे यहाँ पर तीनों परीक्षाओं के अंकों का योग, तो यहाँ पर अड़सठ प्लस अठहत्तर प्लस अठासी। अब यहाँ पर देखिए चार परीक्षाओं का टोटल अंक यहाँ गुणा करेंगे, चार अट्ठे बत्तीस, तीन सौ बीस होगा, माइनस तीन परीक्षाओं का कुल योग हो जाएगा, यहाँ पर जोड़ लेंगे आपस में तो दो सौ चौंतीस। अब तीन सौ बीस में जब दो सौ चौंतीस घटाएंगे तो यहाँ पर दस में चार घटाएंगे छः, फिर यहाँ पर ग्यारह में तीन घटाएंगे आठ, छियासी अंक होगा चौथे विषय का, तो ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्यारह खिलाड़ियों की राज्य स्तरीय क्रिकेट टीम का औसत वजन सत्तर किलोग्राम है। जब प्रशिक्षकों का वजन भी इसमें जोड़ा जाता है तो औसत वजन एक किलोग्राम बढ़ जाता है, तो प्रशिक्षकों का वजन क्या होगा। यहाँ पर ध्यान देंगे, पहले स्टार्टिंग में ग्यारह खिलाड़ी हैं, इनका औसत वजन दिया है सत्तर किलोग्राम और प्रशिक्षक का भी वजन जोड़ देंगे तो एक और प्लस होगा, तो यहाँ बारह हो जाएगा टोटल संख्या। और यहाँ औसत में भी देखिए यहाँ पर वृद्धि हो जाती है, एक किलोग्राम बढ़ जाता है, तो यहाँ पे इकहत्तर से हो जाए, सत्तर से हो जाएगा इकहत्तर, तो देखिए यहाँ भी प्लस वन हुआ और यहाँ भी प्लस वन है, तो इस प्लस वन का गुणा कर देते हैं इकहत्तर से, तो यहाँ पर इकहत्तर एक हम इकहत्तर, और इस प्लस वन का गुणा कर देते हैं इस ग्यारह से, तो यहाँ पर ग्यारह एक कम ग्यारह, तो इकहत्तर प्लस ग्यारह करेंगे तो प्रशिक्षकों का वजन आ जाएगा एक एक यहाँ पर दो, सात एक आठ, बयासी किलोग्राम होगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न पंक्तियां परीक्षा में पात्र उम्मीदवारों की संख्या प्रदर्शित दिखाती है जो 2001 से 2006 के दौरान 6 साल की अवधि के दौरान उपस्थित उम्मीदवारों की कुल संख्या की तुलना में है। तो ये देखिए, यदि 2002 में योग उम्मीदवार यानी पात्र उम्मीदवारों की संख्या बहत्तर हज़ार थी तो 2002 में उपस्थित उम्मीदवारों की संख्या क्या थी। देखिए यहाँ पर 2002 में देखें तो पात्र उम्मीदवार 48 परसेंट है और जो कि टोटल यदि उपस्थित कहेंगे तो 100 परसेंट होगा। योग यहाँ पर 48 दिया है तो 48 परसेंट की वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ है बहत्तर हज़ार, तो यहाँ पर लिख लेंगे 48 परसेंट बराबर बहत्तर हज़ार। हमें 100 परसेंट की फिर वैल्यू फाइंड करना है, तो सबसे पहले 24 से कैंसिल आउट करेंगे, 24 दूनी अड़तालीस, यहाँ पर चौबीस तिहाई बहत्तर, फिर इसके बाद पुनः एक दो एक कम दो, दो से कैंसिल आउट करेंगे तो यहाँ पंद्रह दूनी तीस, डबल जीरो पंद्रह सौ, एक परसेंट की वैल्यू पंद्रह सौ होगी, तो आपको हंड्रेड परसेंट की फाइंड करना है, तो पंद्रह सौ इंटू हंड्रेड कर देंगे तो यहाँ पर हो जाएगी सौ प्रतिशत की वैल्यू पंद्रह लिख करके चार जीरो एक लाख पचास हज़ार। तो इस तरह से इसका विकल्प भी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेबेस्टियन फेटल दौड़ के पहले दौर को 240 किलोमीटर प्रति घंटा पर और दूसरे दौर को 360 किलोमीटर प्रति घंटा गति से पूरा करता है, तो पहले दो राउंड की औसत गति यहाँ पर किलोमीटर प्रति घंटा में फाइंड करना है। तो इसको फर्स्ट को यक्स मान लेते हैं, सेकंड को वाई मान लेते हैं। तो एवरेज स्पीड जब भी फाइंड करना होगा तो यहाँ पर फार्मूला होता है two x y upon x plus y, sorry यहाँ पर two x y upon x plus y, value put कर देंगे एक्स और वाई की, तो यहाँ पर दो गुणे एक्स की वैल्यू 240 है और वाई की वैल्यू यहाँ पर देखिए 360 है, और नीचे दोनों को जोड़ लेंगे 240 प्लस 360। अब देखिए यहाँ पर 240 360 जोड़ेंगे तो यहाँ 600 वैल्यू आएगी, तो डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट, छः एक कम छः, यहाँ पर छः छः छत्तीस, तो यहाँ पर देखिए जब आपस में गुणा करेंगे तो चौबीस दूनी अड़तालीस और अड़तालीस इंटू जब छः करेंगे तो यहाँ पर दो सौ अट्ठासी वैल्यू प्राप्त होगी। तो औसत यहाँ पर एवरेज स्पीड 288 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी। ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बॉक्स में 60 डिटर्जेंट साबुन होते हैं, उनमें से 36 का उपयोग किया जाता है, तो बॉक्स में शेष डिटर्जेंट साबुन का प्रतिशत क्या होगा। यहाँ पर देखिए शेष बचेंगे 24 और उसका प्रतिशत आपको फाइंड करना है। जब साठ में छत्तीस माइनस कर लेंगे तो शेष 24 बचेंगे और 24 60 का कितने परसेंट है, तो देखिए 24 ऊपर लिखेंगे, 60 वैल्यू नीचे होगी और इंटू कर देंगे 100। तो यहाँ पर बीस तिहाई साठ, बीस पच्चीस सौ, फिर इसके बाद तीन एक कम तीन, तीन अट्ठे चौबीस, तो आठ पंचे चालीस, चालीस परसेंट होगा। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार साल के लिए बारह प्रतिशत की दर से बारह साल के लिए चार सौ रुपये का साधारण मुद्दे पर निवेश के बाद रुपए राशि में निकालें। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में मिस्टेक है, क्योंकि कह रहा है कि चार साल के लिए बारह प्रतिशत की दर से बारह साल के लिए चार सौ रुपये, तो ये यहाँ पर मिस्टेक दिया हुआ है सवाल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यक्स क्यूब डिवाइड बाई तेईस बराबर पाँच सौ उनतीस। देखिए यहाँ पर पाँच सौ उनतीस तेईस का स्क्वायर होता है और यहाँ पर देखिए डिवाइड बाई में तेईस ऑलरेडी है, मतलब यक्स क्यूब बटे तेईस और बराबर यहाँ पर दिया है तेईस का स्क्वायर। तो जब तेईस का गुणा और कर देंगे तो तेईस का क्यूब हो जाएगा, तो यक्स क्यूब बराबर तेईस का cube, cube cube cancel out, तो यक्स की वैल्यू आ जाएगी तेईस। आपको यक्स की वैल्यू फाइंड करना है, ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक पूर्ण वर्ग है? यहाँ पर पूर्ण वर्ग पता करना है, तो ध्यान रखेंगे जिस संख्या का अंतिम अंक दो, तीन, सात या आठ होता है वो पूर्ण वर्ग कभी नहीं होती। तो देखिए यहाँ पर अंतिम अंक सात है, दो है, आठ है, तो ये तो तीनों पूर्ण वर्ग कभी नहीं होंगे, तो अतः विकल्प फर्स्ट करेक्ट है, ये पूर्ण वर्ग संख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्सी में से छियासठ प्रतिशत के छियासठ दशमलव सात प्रतिशत में से पच्चीस प्रतिशत, यहाँ पर देखिए कोई सिंबल नहीं है, छियालीस सत्रह डायरेक्ट दे दिया है, तो उस संख्या का चालीस प्रतिशत क्या होगा? तो इस यहाँ पर देखिए मिस प्रिंट है इस सवाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक पुस्तक की मुद्रित कीमत सात सौ रुपये है, अर्थात अंकित मूल्य सात सौ है। पुस्तक निर्माता ने उस पर दस प्रतिशत की छूट दी है। यदि वह अभी भी बीस प्रतिशत लाभ अर्जित करता है तो पुस्तकों की मूल लागत रुपए में क्या होगी? यहाँ पर देखिए सीपी फाइंड करना है और एमपी यहाँ पर दिया है, मार्केट प्राइस दिया है और इसका फार्मूला ही होता है CP equal to MP into hundred minus discount percent ऊपर लिखते हैं और नीचे लिखते हैं हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट। अब इसी में वैल्यू आपको पुट कर देना है। देखिए यहाँ पर सीपी फाइंड करना है तो एमपी की वैल्यू यहाँ पर दिया है सात सौ रुपये, मुद्रित कीमत है, मार्केट प्राइस सात सौ इंटू अब हंड्रेड माइनस डिस्काउंट, डिस्काउंट दस परसेंट है तो यहाँ ऊपर नब्बे वैल्यू बचेगी और नीचे हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट, तो यहाँ पर सौ प्लस बीस जोड़ेंगे तो एक सौ बीस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए जीरो जीरो पहले कैंसिल आउट हो जाएगा, फिर तीन त्रका नौ, फिर यहाँ पर तीन चौक बारह, फिर चार से चार एकम चार, यहाँ पर देखिए चार एकम चार, फिर तीन सत्ताईस तीस हुआ, चार चार यहाँ पर भाग करेंगे तीस हो गया, तो यहाँ पर देखिएगा चार सते अट्ठाईस होगा, फिर दो बीस हुआ, चार पंचे बीस। अब एक सौ पचहत्तर इंटू तीन कर देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा तीन पचे पंद्रह और फिर तीन सते इक्कीस, एक बाईस, हासिल दो, तीन इक्कम तीन दो पाँच, पाँच सौ पच्चीस रुपये सी पी हो जाएगा। इस तरह आपको फाइंड करना है। तो ये लास्ट क्वेश्चन था 120 नंबर क्वेश्चन। तो यहाँ से मैथ्स पूरे हो गए। अब आप रीजनिंग के क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर 35 क्वेश्चन लगातार।
निम्नलिखित वाक्यों को पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। यहाँ पर वाक्य है देखिए, ए एट द रेट बी का अर्थ है ए बी का पति है, ए हैज़ बी का अर्थ है ए बी की पत्नी है, ए डॉलर बी का अर्थ है ए बी का भाई है और ए परसेंट बी का अर्थ है ए बी की बहन है। यहाँ पर देखिए कुछ मिस प्रिंट भी है। अब यहाँ पर देखिए ये व्यंजक दिया हुआ है, तो इस व्यंजक को देख करके आपको पता करना है इस समीकरण में कि यम का पी से क्या संबंध है, यम और पी में आपस में क्या संबंध है। सबसे पहले देखिए यम डॉलर यन है, तो जहाँ पर डॉलर होता है तो फर्स्ट सेकेंड का भाई है, अर्थात यम यन का भाई। यहाँ पर डायग्राम बनाएंगे, यम यन का भाई है तो यम का जेंडर प्लस कर लेंगे, मेल के लिए प्लस और फीमेल के लिए माइनस। यहाँ पर यन और ओ के बीच में प्रतिशत है, तो यहाँ पर देखिए प्रतिशत लगा है, अर्थात ए और बी की बहन है तो यहाँ पर यन ओ की बहन है, यन ओ की बहन है तो यहाँ पर ओ को बगल में लिखेंगे, ओ का जेंडर माइनस होगा, ये फीमेल है। अब O at the rate P, यहाँ पर देखिए जब एट द रेट होता है तो फर्स्ट सेकंड का पति है, अर्थात ओ पी का पति है, तो यहाँ पर ओ स्लैश पी करेंगे और ओ में प्लस कर देंगे और यहाँ पर माइनस। अब ये डायग्राम यहाँ पर बन गया है। अब कह रहा है कि यम और पी का आपस में क्या संबंध है, तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर यम का पी से संबंध बताना, तो देखिए इसके पति और पति का भाई यहाँ पर होगा देवर, तो देवर और यहाँ पर ये हो जाएगी भाभी, भाभी देवर का संबंध होगा, तो यहाँ पर विकल्प में दिया नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए आंकड़े में कितने वर्ग हैं। यहाँ पर देखिए फिगर को आप देखकर बताएंगे, तो ये डायग्राम आपके सामने बना हुआ है और यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं। तो देखिए वर्ग पता करना है तो सबसे पहले यदि आप काउंट करें तो एक दो तीन चार और ये पूरा पाँच, ये बड़ा वाला वर्ग भी काउंट करेंगे एक साथ, और पाँच यहाँ भी है, देखिए इसमें भी एक, एक तो ये है, और बाकी एक दो तीन चार, तो पाँच पाँच दस, और ये जो अंदर बने हैं ये दो, तो दस दो बारह, टोटल बारह वर्ग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रृंखला में निम्नलिखित संख्याओं को पहचाने, मतलब अगली संख्या आपको पता करना है। तो देखिए यहाँ तीन से चार हो गया, अर्थात प्लस चार किया है, सॉरी तीन चार सात, सात से उन्नीस हो गया, तो यहाँ पर देखिए बारह सात उन्नीस उन्नीस होता है, मतलब प्लस बारह किया है। फिर उन्नीस से पचपन हो गया, तो इन दोनों का जब डिफरेंस निकालेंगे तो यहाँ पर छत्तीस आएगा। तो देखिए यहाँ से पता चल रहा कि चार तीन बारह, बारह तीन छत्तीस, तीन गुना करके यहाँ पर जोड़ रहा है, देखिए तीन गुना करके। अब छत्तीस का तीन गुना होता है एक सौ आठ, जब छत्तीस का तीन गुना तो प्लस एक सौ आठ करेंगे तो यहाँ पर देखिए वैल्यू आ जाएगी एक सौ तिरसठ। अब इसका तीन गुना कर देंगे, एक सौ आठ का तीन गुना, तो यहाँ पर तीन सौ चौबीस होता है, तो इसमें आपको प्लस चौबीस करना होगा। यहाँ पर देखिए इसमें तीन सौ चौबीस प्लस करेंगे तो आंसर आ जाएगा यहाँ पर। तो देखिए एक सौ तिरसठ और तीन सौ चौबीस जब जोड़ेंगे तो चार सौ सतासी हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में दिए गए प्रश्न छवि के उचित प्रतिबिंब को पहचानें। यहाँ पर देखिए दर्पण प्रतिबिंब नहीं दिया, यहाँ पर जल प्रतिबिंब। जल प्रतिबिंब में आपको top to bottom, top to bottom यहाँ पर आकृति चेंज होगी। टॉप वाली बॉटम में आ जाएगी, बॉटम टॉप में हो जाएगा। तो देखिए इसका एम का उल्टा डब्लू हो जाएगा, ओ का तो ज्यों का त्यों रहेगा, डी का अपोजिट ज्यों का त्यों रहेगा, ई ई भी ज्यों का त्यों रहेगा, लेकिन यल चला जाएगा ऊपर, इस तरह हो जाएगा। तो आपको ये वाली आकृति पता करना है। देखिए विकल्प का सहारा लेंगे तो विकल्प में देखें तो ऑप्शन नंबर थर्ड में यहाँ पर दिया हुआ है, तो ऑप्शन थर्ड करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पांच में से चार एक निश्चित समानता होती है, इसलिए एक समूह बनता है और आपको पता करना है वो जो समूह में नहीं है वो कौन सा है। यहाँ पर देखिए आपके सामने ये पांच दिए हुए हैं, तो आप विकल्प का सहारा ले लीजिए। यहाँ पर सत्रह दो उन्नीस हुआ मतलब प्लस दो किया है। यहाँ पर सोलह से यहाँ पर देखिए चौदह से सोलह हुआ एन पी, तो यहाँ प्लस दो किया है। यहाँ पर चौबीस से छब्बीस हो गया तो प्लस दो किया है। लेकिन यहाँ पर एम का तेरह होता है और जे का दस होता है तो यहाँ माइनस तीन किया है, अतः ये समूह में नहीं है। बाकी में plus two plus two plus two ही कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। दी गई जानकारी को ध्यान से पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। यहाँ पर ध्यान दीजिए, दो समानांतर चतुर्भुज में से प्रत्येक आठ में से चार व्यक्ति इस तरह बैठे हैं कि पड़ोसियों में समान अंतर है। अब देखिए कतार वन में बता रहा है कि एम एन ओ और पी बैठे हैं, तो देख और सभी के चेहरे दक्षिण की तरफ हैं। देखिए कतार वन साउथ तरफ डायरेक्शन है यहाँ पर, तो जब फेसिंग डायरेक्शन साउथ में होगा और यहाँ पर ये देखिए चार व्यक्ति बैठे हैं तो ये सबका लेफ्ट हो जाता है और ये सबका राइट होगा। इस तरह आप पहले जानेंगे। फिर कह रहा है कतार दो में ई एफ जी और एच बैठे हैं, तो वे सभी उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हैं, तो ये नॉर्थ की तरफ फेसिंग डायरेक्शन है। और जब नॉर्थ की तरफ होता है, देखिए ये चारों आमने सामने बैठे हैं, तो ये सबका राइट होगा और ये सबका लेफ्ट होगा। आप इस तरह पहले कंडीशन यहाँ पर बना लेते हैं। अब इसके बाद देखिएगा, इसलिए दी गई बैठक व्यवस्था में प्रत्येक चार का सॉरी कतार का चेहरा दूसरी पंक्ति में आता है। आप कह रहा कि पहला कि ई जी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है। अब यहाँ पर इस लाइन में देखिए ई एफ जी, यहाँ पर ई एफ जी एच इस लाइन में है और यहाँ पर बैठे हैं M N O P, M N O P, तो आप ये ध्यान रखेंगे। कह रहा है कि ई जी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, तो जी के दाईं ओर तीसरे स्थान पर, तो जी यहाँ पर बैठाएंगे तो पहला दूसरा तीसरा, तीसरे स्थान पर ई बैठा तो ई को यहाँ बैठाएंगे। और इसका चेहरा यम के सामने है, इसका मतलब फर्स्ट पर्सन का ई का चेहरा यम के सामने, तो यम यहाँ पर बैठा देते हैं। आगे देखिएगा पी और एन पड़ोसी हैं, तो पी और एन को पड़ोसी है, तो देखिए पी और एन एक साथ बैठेंगे, तो अभी यहाँ पर देखिए फिक्स जगह श्योर नहीं कहाँ बैठा दें। ओ जी के चेहरे का सामना नहीं करता है, ओ को जी के सामने नहीं बैठाना, ओ को यहाँ पर नहीं बैठाना है। तो देखिएगा आगे एफ जी के दाईं ओर बैठा है, तो एफ देखिए जी के दाईं ओर बैठा तो एफ को यहाँ पर बैठा देंगे। और आगे देखेंगे इसे में और इसका चेहरा पी के सामने आता है, तो यहाँ पर और का मतलब फर्स्ट पर्सन ही है, तो यहाँ इसका चेहरा पी के सामने आता तो पी इधर बैठाएंगे। और देखिए ओ को यहाँ नहीं बैठाना तो एक ही जगह बचती, तो ओ यहाँ बैठा देते हैं। और देखिए पी और एन पड़ोसी हैं, पास पास हैं, तो एन को यहाँ पर बैठाएंगे। अब देखिए एक बचा कुचा है तो यहाँ पर, तो यहाँ पर एच आ जाएगा। ये अब देखिए ये बैठ की व्यवस्था हो गई। अब प्रश्न देखिएगा कि कह रहा कि यदि एन ने ओ के साथ अंतरिक्ष का आदान प्रदान किया है, एन को ओ के साथ बदलना है, तो देखिए ओ को बैठा देते हैं एन की जगह, इन दोनों को आप चेंज करें, यहाँ पर एन आ जाएगा, यहाँ पर ओ आ जाएगा, ये यहाँ पर देखिए चेंज हो गया एक दूसरे की प्लेस। अब कह रहा है कि और पी ने एम के साथ अंतरिक्ष का आदान प्रदान किया है, तो पी और एम भी यहाँ पर चेंज कर देते हैं, यहाँ पर पी लिख लेते हैं, यहाँ पर एम, ये नई व्यवस्था हो गई। अब देखिए कह रहा तो एच के बगल में कौन बैठा है, मतलब एच के सामने, बगल का मतलब होता है एच के सामने, तो देखिए एच के सामने बैठा है एन, आपको पता करना है इसमें, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। और ये क्वेश्चन तीन बार रिपीट हुआ है, तो आपको इसको अच्छे से लगा लेना है, क्योंकि यही एक क्वेश्चन तीन बार आया है, तो दोबारा इसको बताने की जरूरत नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले जोड़े के तर्क को ध्यान में रखते हुए एक विकल्प चुने जिसमें प्रश्न चिन्ह के स्थान पर एक ही तर्क हो। यहाँ पर ध्यान देंगे शेर और डेन का आपस में जो संबंध है, देखिए शेर डेन का मतलब गुफा होता है, गुफा में रहता है, उसी प्रकार मधुमक्खी छत्ते में रहती है, इसका ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस प्रश्न में एक दूसरे के साथ एक संबंध देने वाले दो कथन हैं और परिणाम एक दो तीन दिए गए हैं, तो इन कथनों को सत्य मानते हुए पता करें कि कौन से निष्कर्ष निश्चित रूप से सत्य हैं। यहाँ पर देखिए दो कथन दिए हैं, कथन फर्स्ट यहाँ से यहाँ तक है और सेकंड दिया हुआ है ये। तो आप पहले पहला कथन देखें तो पी ये जो का त्यों लिख देते हैं पहले यहाँ से यहाँ तक, P is less than Q is greater than R is greater than O। अब दूसरे कथन को आपको जोड़ना है तो देखिए पी तरफ से जुड़ेगा, मतलब पी तरफ ये ओपन है और यू तरफ क्लोज है, तो जो का त्यों इसको लिख देते हैं और इज ग्रेटर देन और लेस देन के बीच में यम यहाँ पर लिखा है और यहाँ पर टी लिखा हुआ है लास्ट में। ये आपका पूरा समीकरण बन गया यहाँ से यहाँ तक। अब निष्कर्ष देखिए कह रहा है M is greater than R, तो क्या M is greater than R है, तो यम और आर के बीच यदि रिलेशन देखें तो आर रिलेशन निकल रहा है क्योंकि अपोजिट सिंबल है, तो बीच में अपोजिट सिंबल दिखे तो आर रिलेशन, जो कि पहला गलत हो जाएगा। फिर दूसरा देखिए ओ यहाँ पर सिंबल नहीं बताया है कि कौन सा है, ये क्वेश्चन में मिस्टेक है, मिसप्रिंट है। लास्ट में देखिए U is less than R है, तो देखिए यू और आर के बीच में देखें तो यहाँ भी ऑल रिलेशन निकल रहे हैं, ऑल रिलेशन मतलब greater than less than equal, तो ये भी गलत है, यहाँ पर ये मिसप्रिंट दिया हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसका देखेंगे, ये सवाल में यहाँ पर गलत है, यहाँ पर देखें निष्कर्ष में।
जैसा कि चित्र में दिखाया गया है कि फेस का प्रत्येक पृष्ठ A B C D E और एफ अक्षर से छपा होता है। ए के खिलाफ साइड पेज पर कौन सा क्या छपा है, मतलब ए के विपरीत सतह पर पता करना है। सबसे पहले दोनों में देखिए कि यहाँ पर बी कॉमन है, तो पहले दोनों के बी यहाँ पर लिख लेंगे, फर्स्ट और सेकंड का। अब फर्स्ट वाले में क्लॉक वाइज चलेंगे तो ए और सी प्राप्त हो रहा है, तो यहाँ पर लिख लेते हैं ए और सी। और द्वितीय वाले देखिए पासे में भी क्लॉक वाइज चलेंगे बी से, तो एफ और ई मिलेगा, तो यहाँ पर लिख लेंगे एफ और ई। आप कह रहा है कि ए के सामने कौन सा होगा, तो ए के सामने एफ होगा, यहाँ पर बी के सामने ये सी और बी आपस में, सॉरी सी और ई आमने सामने है, तो इस तरह से ए के सामने एफ है। आप विकल्प का सहारा लेंगे तो देखिए विकल्प में यहाँ पर ए नंबर करेक्ट होगा, एफ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस प्रश्न में तीन कथन के बाद तीन निष्कर्ष दिए गए हैं। आपको यह मान लेना है कि कथन में सब कुछ सत्य है और फिर दो निष्कर्षों को समवर्ती रूप से लिया जाना है और बयान में दी गई जानकारी के उचित संदेह के बाद निर्णय ले कि कौन सा निष्कर्ष कथन के लिए प्रासंगिक है। यहाँ कथन है कुछ जेट ट्रफ है, तो यहाँ पर कुछ जेट ट्रफ है तो यहाँ पर बना लेते हैं, यहाँ पर जेट हो जाएगा और ये हो जाएगा ट्रफ। फिर आगे इसी में देखिएगा ट्रैक्शन रैक नहीं है, यहाँ पर ट्रैक्शन रैक नहीं है तो ट्रैक्शन और रैक ये दूर दूर बना लेंगे, ट्रैक्शन और ये रैक। फिर इसके आगे बात देखिए कुछ कैब जेट हैं, कुछ कैब जेट हैं तो यहाँ पर कैब बना लेते हैं, जेट को कैंसिल आउट सॉरी यहाँ पर कट करेगा। अब देखिए कह रहा कि कुछ कैब ट्रम्प है, तो कुछ कैब ट्रम्प है जो कि यहाँ पर एक भी नहीं है, तो पहला गलत है निष्कर्ष। दूसरा कुछ टीट्स जेट है, तो ये देखिए यहाँ पर ऐसा कोई शब्द ही नहीं आया टीट्स का, तो ये भी गलत है निष्कर्ष। और सभी जेट कैब है तो ये हो नहीं सकता, ये भी गलत है, अर्थात कोई तार्किक नहीं है, ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन हो चुका है, दोबारा फिर से पुनः रिपीट हुआ वही क्वेश्चन। लास्ट में केवल ये पता करना कि पी के बाईं ओर कौन बैठा है, तो आप ये पिछला क्वेश्चन रिपीट है तो वो आप देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, पहले जोड़े के तर्क को ध्यान में रखते हुए एक विकल्प चुने जिसमें प्रश्न चिन्ह के स्थान पर एक ही तर्क हो। यहाँ पर देखिएगा भ्रूण का अध्ययन जिस प्रकार भ्रूण विज्ञान में किया जाता है उसी प्रकार मौसम का अध्ययन मौसम विज्ञान में करते हैं। ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रृंखला में निम्नलिखित संख्याओं को पहचाने। यहाँ पर ध्यान देंगे पंद्रह से छब्बीस हो गया तो मतलब दो का गुणा करेंगे पहले पंद्रह दूनी तीस और माइनस चार करेंगे छब्बीस, छब्बीस से छप्पन हुआ तो छब्बीस दूनी बावन और प्लस चार करेंगे छप्पन, मतलब दो का गुणा माइनस चार, दो का गुणा प्लस चार। फिर आगे यहाँ पर छप्पन दूनी एक सौ बारह होता है और माइनस चार करेंगे एक सौ आठ, फिर यहाँ पर दो का गुणा करके प्लस चार कर देंगे, फिर यहाँ पर दो का गुणा करेंगे और माइनस चार करेंगे तो दो सौ बीस दूनी होता है चार सौ चालीस में चार घटाएंगे चार सौ छत्तीस इसका आंसर आएगा। ऑप्शन फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इस प्रश्न में एक प्रतिलेख दिया गया है और एक बयान नीचे दिया गया है। दिए गए अंशों को ध्यान से पढ़ें और दिए गए अंश के आधार पर कथन का चयन करें। यहाँ पर ये आप पूरा प्रतिलेख पढ़ लेंगे एक बार लास्ट तक, और नीचे यहाँ पर देखिए बयान क्या दिया गया है। तो यहाँ पर सॉरी यहाँ पर कथन देखेंगे तो कथन दिया गया है कि national dairy development board NDDB ने बुनियादी ढांचा और वित्तीय सहायता देने से इनकार कर दिया है। तो ये यहाँ पर अब देखिए आपको निष्कर्ष पता करना है, तो ऑप्शन चार दिए गए हैं, तो इसका डी करेक्ट होगा, विधान निश्चित रूप से गलत है, ये यहाँ पर निकल के नहीं आएगा, अतः ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट है। यहाँ पर देखिए बी नंबर ऑप्शन में दिया है कि डी इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रृंखला में निम्नलिखित संख्याओं को पहचानें। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट टर्म पर कौन सा संख्या आएगी, तो पहले 109 से यहाँ पर 133 हुआ तो देखिए प्लस 24 किया है, आप माइनस कर लेंगे तो पता चल जाएगा। फिर 133 से एक सौ इक्यासी हो गया तो यहाँ पर प्लस 48 किया है। देखिए 24 का ही टेबल यहाँ पर चल रहा है, 24 दूनी अड़तालीस। फिर यहाँ पर एक सौ इक्यासी से दो सौ तिरपन हो गया तो प्लस बहत्तर किया है, इन दोनों का डिफरेंस बहत्तर आएगा तो प्लस बहत्तर, तो चौबीस तिहाई बहत्तर। फिर यहाँ पर देखिए एक सौ दो सौ तिरपन से तीन सौ उनचास हो गया तो यहाँ पर प्लस किया है चौबीस चौको छियानवे, तो यहाँ छियानवे प्लस करेंगे तीन सौ उनचास आ जाएगा। फिर चौबीस पंचे एक सौ बीस होता है, चौबीस का टेबल ही यहाँ पर चल रहा है तो एक सौ बीस प्लस कर देंगे तीन सौ उनचास में, तो यहाँ पर वैल्यू होगी चार सौ उनहत्तर, तो इसका विकल्प फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पांच में से चार एक निश्चित समानता होती है, इसलिए एक समूह बनता है, इसलिए पता नहीं कि आप उस समूह में है नहीं है, तो मतलब इस समूह में कौन अलग अलग है उसको चयन करना है। तो यहाँ पर इसमें कार अलग होगा क्योंकि एक यातायात वाहन है, बाकी ये सभी फर्नीचर के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर देखिए निम्नलिखित पांच में से चार एक निश्चित समानता है, आपको अलग का कौन सा है उस पर पता करना है समूह में से। तो देखिए यहाँ पर ई ए यू ओ ये सभी बॉबेल हैं, ए ई आई ओ यू में पाँच में से चार बॉबेल हैं, और टी यहाँ पर देखिए कॉन्सोनेंट व्यंजन है तो इसलिए ये अलग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विशेष कोड भाषा में टोमेटो शब्द को देखिए Z U S G Z U के रूप में लिखा जाता है, उस भाषा में क्रिट्रिक को शब्द को कैसे लिखा जाएगा? तो केट्रिक को देखिएगा यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर सीट्रिक होगा। तो फर्स्ट में देखें तो यहाँ पर पहला लेटर देखेंगे टी से यहाँ पर जेड हुआ, मतलब बीस छः छब्बीस होता है, प्लस छः किया है फर्स्ट लेटर में। फिर यहाँ पर पंद्रह छः इक्कीस हो गया, मतलब प्लस छः किया है। फिर इसी तरह यहाँ पर तेरह छः उन्नीस होता है तो प्लस छः कर दिया है। इसी प्रकार बीस छः छब्बीस हो गया, प्लस छः किया है। और लास्ट में यहाँ देखिए पंद्रह छः इक्कीस अर्थात प्लस छः, तो प्लस छः किया है सभी लेटर में। तो यहाँ भी आप प्लस छः सब में कर देंगे, सभी लेटर में प्लस छः आपको करना होगा। तो देखिए यहाँ पर तीन में छः जोड़ेंगे तो नौ हो जाएगा, फर्स्ट लेटर नौ, फिर नौ छः पंद्रह तो ओ हो जाएगा, फिर थर्ड लेटर में देखेंगे तो बीस छः छब्बीस जी हो जाएगा, अठारह से चौबीस होता है तो यक्स आ जाएगा, नौ छः पंद्रह यहाँ पर ओ प्राप्त होगा और तीन छः नौ होता तो यहाँ आई होगा, तो आई ओ जी एक्स ओ आई इसका आंसर हो जाएगा, विकल्प फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए दो कथन दिए गए हैं और इसके बाद दो निष्कर्ष हैं, आपको पता करना है कौन से निष्कर्ष निश्चित रूप से कथनों का अनुसरण करते हैं। पहला कथन है सभी रत्न कड़वे हैं, तो यहाँ पर सभी रत्न कड़वे हैं, आप डायग्राम बना लेंगे, अंदर वाला रत्न के लिए होगा और बाहर वाला डायग्राम ये कड़वे। फिर इसके बाद देखिएगा आगे कह रहा है कि कुछ पिंपल्स हैं, अब ये यहाँ पर बताया नहीं कि अधूरा प्रश्न है, तो मान लेते हैं कि कुछ रत्न पिंपल्स हैं या कुछ कड़वे पिंपल्स हैं, तो इसको यहाँ से कट कर देते हैं। अब इसमें देखिएगा पहला कह रहा कि कुछ रत्न किनारे पर हैं, तो कुछ रत्न किनारे पर है, ये तो प्रश्न में जिक्र नहीं है तो इसलिए गलत है। और दूसरा कुछ सफ़ेद रत्न है, ये हो सकता है क्योंकि रत्न सफ़ेद होते हैं, तो ये विकल्प सेकंड, सॉरी निष्कर्ष सेकंड, तो ऑप्शन नंबर इसका देखिए सी करेक्ट है, बी नंबर करेक्ट है, केवल निष्कर्ष सेकंड तार्किक है। इस तरह फाइंड करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दर्पण को छायांकित रेखा पर रखा गया है तो निम्नलिखित विकल्पों में से दी गई आकृति की सही छवि क्या होगी। यहाँ पर देखिए दर्पण प्रतिबिंब में हमेशा लेफ्ट टू राइट यहाँ पर चेंज होती है आकृति, ये राइट है ये लेफ्ट है, तो लेफ्ट से राइट तरफ चले जाएंगे, राइट से लेफ्ट तरफ, तो कुछ यहाँ पर लेटर चेंज हो जाएगी, मतलब ई हो जाएगा, देखिए इस साइड ऐसे हो जाएगा, ओ ज्यों का त्यों रहेगा, आर इस तरह बन जाएगा, वाई ज्यों का त्यों रहेगा, एच भी ज्यों का त्यों रहेगा और टी भी ज्यों का त्यों रहेगा। तो ये आकृति आपको पता करना है कहाँ पर है। तो ये ऑप्शन नंबर देखिए यहाँ पर ये दी गई है और ये सभी देखिए चेंज हो जाएंगे, मतलब जब इसको पलटेंगे इस साइड ले आएंगे तो आर आ जाएगा यहाँ पर दूसरे स्थान पर, ये सब मतलब यहाँ लेकिन बनेंगे इसी तरह। तो ये ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस प्रश्न में एक प्रतिलेख दिया गया है, तो आप ये पूरा प्रतिलेख पहले पढ़ लेंगे, फिर दिए गए अंशों को ध्यान से पढ़ें और दिए गए अंश के आधार पर कथन का चयन करें। तो देखिए लास्ट में कथन क्या है और विकल्प भी दिए गए हैं। तो कथन दिया गया कि पशु उत्पादों के उत्पादन और निर्यात में असमर्थता भी राज्य को बड़े वित्तीय नुकसान के प्रमुख कारणों में से एक है। तो ये देखिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात ए वाला कथन। देखिए यहाँ पर कथन निश्चित रूप से सत्य है, तो यहाँ पर डी नंबर करेक्ट है। ये कथन दिया गया कथन निश्चित रूप से सत्य है, जब आप पूरा पढ़ेंगे तो यहाँ पर ये कथन निश्चित रूप से सत्य निकलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस प्रश्न में देखिए दो कथन दिए गए हैं, सॉरी एक कथन दिया गया है, उसके अब आधार पर यहाँ पर देखिए दूसरा निष्कर्ष गायब कर दिया है, तो ये प्रश्न अधूरा दिया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
ए बी की एकमात्र बेटी है, यहाँ पर देखिए बी की एकमात्र बेटी ए है। ये डायग्राम बनाएंगे, ये माइनस होगा क्योंकि ये फीमेल के लिए माइनस, मेल के लिए प्लस। और उसकी पत्नी सी है, और का मतलब यहाँ पर बी की पत्नी ही होगी, बी की पत्नी सी है तो यहाँ पर इसको स्लैश लगा के ये हो जाएगा पति। अब आगे देखिए डी सी का पुत्र है, डी सी का पुत्र है तो यहाँ पर देखिए सी का पुत्र डी यहाँ पर लिख लेते हैं बगल में, क्योंकि ये दोनों का पुत्र होगा। डी सी का पुत्र है यानी बी का भी पुत्र है, ये आपस में भाई या बहन का संबंध है। अब देखिए यहाँ पर सी के ए के बच्चों के बीच क्या संबंध है। अब ए का यदि पुत्र यहाँ पर लिखें, ए का बच्चा, तो सी का ए से क्या, ए के बच्चे से क्या संबंध है, ये ए का बच्चा है, ये सी से संबंध है। देखिए इसकी माँ और माँ की माँ या तो नानी, यहाँ पर नानी होना चाहिए लेकिन ऑप्शन में दादी दिया है तो नानी या दादी, रीजनिंग में दोनों चल जाता है, नानी या दादी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर देखिए एक कथन दिया गया है, उसके बाद दो निष्कर्ष है, आपको पता करना है कि कौन सा निष्कर्ष कथन का अनुसरण करता है। कह रहा कथन कि केवल अमीर लोग सियोल में रहते हैं, किम सियोल में रहता है, दूसरा है। तो देखिए किम को अमीर होने की ज़रूरत है, ये निश्चित रूप से सत्य है पहला, और किम एक खुशहाल जीवन व्यतीत करता है, ये यहाँ पर सत्य नहीं है। अमीर होने पर खुशहाल जीवन हो ये सत्य नहीं होगा, तो निश्चित रूप से सत्य नहीं कह सकते। अब देखिए यहाँ पर इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, अर्थात ए नंबर यहाँ पर देखेंगे, मेरे पास एकमात्र निष्कर्ष निकलता है यानी फर्स्ट वाला, क्योंकि यदि बी कहेंगे तो एकमात्र दो जब निकल निकलेगा तब बी लगाएंगे, एकमात्र एक निकलता है तो फर्स्ट लगाते हैं, तो अतः इसका फर्स्ट ही करेक्ट है निष्कर्ष, तो इसलिए ऑप्शन डी में दिया हुआ है फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दी गई श्रृंखला के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दिया गया है। यहाँ पर श्रृंखला में देखें तो फर्स्ट से यदि सेकंड में जाएंगे तो देखिए जेड को ये एंटी क्लॉकवाइज, सॉरी यहाँ पर हाँ एंटी क्लॉकवाइज में एक स्टेप यहाँ पर देखिए को कॉर्नर में लिख दिया, और ये एट द रेट को भी एंटी क्लॉकवाइज बढ़ाया तो यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर लिख दिया है, मतलब हाफ लाइन बढ़ाता है दोनों को और एंटी क्लॉकवाइज। फिर आगे इसमें थर्ड में जाएंगे तो देखिए यहाँ पर जेड से इधर से देखिए इधर था तो अब यहाँ पर आ गया, और एट द रेट यहाँ पर से यहाँ आ गया, सॉरी एट द रेट यहाँ है तो यहाँ से देखिए यहाँ पर आ गया, मतलब इसमें देखिए यहाँ पर बना हुआ है। अब इसी तरह आगे जब बढ़ेंगे इस आकृति में, यहाँ पर देखिए नेक्स्ट में देखेंगे तो एट द रेट आ गया यहाँ पर, अर्थात ये बना हुआ है, और जेड आ गया यहाँ पर, अर्थात ये बना हुआ है। अब नेक्स्ट में देखेंगे तो एट द रेट देखिए ये कोने में कॉर्नर में आ गया, यहाँ से यहाँ पहले यहाँ था, और जेड यहाँ पर आ गया, मतलब ये बना हुआ है। अब ये एक एंटी क्लॉकवाइज ही घूमेगी। अब नेक्स्ट में देखिए जब नेक्स्ट वाला यहाँ पर बनाएंगे तो जेड आ जाएगा, देखिए इस कोने में यहाँ पर आ जाएगा, और एट द रेट आ जाएगा यहाँ पर। तो ये वाली आकृति आपको देखना है। तो देखिए विकल्प में यदि दृष्टि डालें तो विकल्प में देखेंगे तो इसका विकल्प सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए आंकड़े से कितने आर्कियन त्रिकोण बनाए जा सकते हैं? आर्कियन त्रिकोण देखिए यहाँ पर फर्स्ट तो यहाँ पर ये वाला बन गया आर्कियन, सेकंड ये यहाँ पर ये बन रहा है सिंगल सिंगल यहाँ देखिए, थर्ड यहाँ पर ये बन रहा है, फोर्थ ये वाला बन गया और फिफ्थ यहाँ वाला ये इस तरह से। आप इसको काउंट नहीं करेंगे नहीं तो इसमें छः हो जाएंगे, केवल आर्कियन त्रिकोण की बात कर रहा तो इसलिए पाँच होगा। देखिए यहाँ पर विकल्प में यदि देखें तो इसका विकल्प डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले जोड़े के तर्क को ध्यान में रखते हुए एक विलुप्त चुने जिसमें प्रश्न चिन्ह के स्थान पर एक तर्क, एक ही तर्क हो। तो यहाँ पर देखिएगा कह रहा कि सोलह से यहाँ पर तेरह हो गया, फर्स्ट में जो संबंध है माइनस तीन किया है, तो यहाँ पे भी माइनस तीन करेंगे तो पाँच में माइनस तीन करने पर यहाँ पर देखिए दो होगा, मतलब यहाँ पर बी आ जाएगा फाइव माइनस थ्री करने पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ऑप्शन डी करेक्ट है। मैं अपनी पत्नी की बहन का पिता हूँ तो उस पुरुष की अपरिचित पत्नी के साथ क्या संबंध है? तो यहाँ पर देखिए एक प्रश्न अधूरा दिया हुआ है इसलिए इसको छोड़ देते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित विकल्पों में से सही विकल्प चुनना एक पूर्ण वर्ग बनाता है। तो आपको तीन में से पांच चित्र, सॉरी आप तीन में से पांच चित्र चुनते हैं। यहाँ पर देखिए पांच चित्र दिए गए हैं, आपको तीन चित्रों का चुनाव करना है जिससे एक पूर्ण वर्ग बन जाए। तो देखिए चित्र यदि विकल्प में जाए तो देखिए सी विकल्प होगा एक तीन और पाँच, मतलब first third and five number, इससे एक पूर्ण वर्ग बन जाएगा, क्योंकि ये आकृति यहाँ पर सेट हो जाएगी, ये पूर्णतः यहाँ पर देखिए, और ये वाली आकृति यहाँ सेट हो जाएगी। तो जैसे ये सेट करेंगे तो ये पूर्ण वर्ग पूरा एक पूर्ण वर्ग प्राप्त हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए ये प्रश्न रिपीट कर दिया फिर से, ये तीन बार आया है ये क्वेश्चन, तो आप ये देख लीजिएगा। यहाँ पर फिर देखिए लास्ट में क्वेश्चन है कि निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा एक दूसरे के बगल में है, मतलब आमने सामने। तो ये आप देख सकते हैं पिछला प्रश्न। किसी दिए गए चित्र की इच्छा भी पद्धति को पूरा करने के लिए सही विकल्प का चयन करें। यहाँ पर देखिए कौन सी यहाँ पर छवि फिल करेंगे जिससे पूर्ण हो जाए आकृति। तो इसको यहाँ से देखिए इसको जोड़ लेते हैं ये यहाँ से, और ये इसको यहाँ से इस तरह से मिलान कर देंगे और ये यहाँ पर जुड़ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए छह भुजाएं वाला अंदर यहाँ पर बनाएंगे, इस तरह से ये आकृति पूरी हो जाएगी बीच में इस तरह। तो आपको ये पता करना है आप विकल्प से। देखिए विकल्प में देखें तो इसमें देखिए विकल्प में देखेंगे तो विकल्प सी करेक्ट होगा, सी विकल्प इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रृंखला में निम्नलिखित संख्याओं को पहचानें। यहाँ पर ध्यान देंगे, जब भी पहले छोटी हो बगल में, फिर इसके बाद बड़ी, फिर छोटी, तो इस तरह हमेशा अल्टरनेट चलते हैं, मतलब फर्स्ट से थर्ड में जाएंगे। तो देखिए इन दोनों का जब डिफरेंस आप फाइंड करेंगे तो बाईस का अंतर है, मतलब बानवे प्लस बाईस करेंगे एक सौ चौदह आएगा, फिर एक सौ चौदह प्लस बाईस करेंगे तो यहाँ पर एक सौ छत्तीस आ जाएगा।
इसी प्रकार यहाँ पर सेकंड, सेकंड से फोर्थ में चलेंगे तो यहाँ पर भी बाईस ही प्लस किया है क्योंकि पचासी बाईस एक सौ सात, और यहाँ पर भी बाईस प्लस कर देंगे तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह। तो एक सौ सात और बाईस एक सौ उनतीस होता है, तो इसका विकल्प फर्स्ट करेक्ट होगा एक सौ उनतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विशेष कोड भाषा में देखिए रैप को लिखा जाता है तेईस अठारह एक सोलह, तो उसी प्रकार टेक्स्ट को किस प्रकार लिखा जाएगा। देखिए यहाँ पर डब्लू का क्रमांक तेईस होता है, जस्ट क्रमांक लिख दिया, आर का क्रमांक अठारह, ए का क्रमांक होता है एक और पी का क्रमांक सोलह। उसी प्रकार टी का क्रमांक यहाँ बीस लिख लेंगे, ई का क्रमांक पाँच होता है, एक्स का क्रमांक चौबीस हो जाएगा और टी का क्रमांक बीस। तो देखिए बीस पाँच चौबीस बीस, ये इसका आंसर हो जाएगा। इसका विकल्प फोर्थ करेक्ट है, बीस पाँच चौबीस बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले जोड़े के तर्क को ध्यान में रखते हुए एक विकल्प चुने जिसमें प्रश्न चिन्ह के स्थान पर एक ही तर्क हो। यहाँ पर ध्यान देंगे, फर्स्ट से देखिए यहाँ पर आपस में जो संबंध है वही संबंध इसका से थर्ड फोर्थ से होगा। तो यहाँ पर देखिए इसका यदि बीजांक निकाले तो दो एक तीन, तीन तीन छः, छः छः बारह, बारह दो चौदह, बीजांक चौदह, चौदह आया, दो अंक है तो इसको फिर से जोड़ेंगे तो चार एक पाँच आएगा। इसी प्रकार इसमें देखिए बीजांक तो सात सात चौदह, चार एक पाँच। इसी प्रकार यहाँ पर बीजांक देखिए ये दोनों का बीजांक पाँच हो गया, चार एक पाँच, पाँच दो सात, सात तीन दस, आठ अठारह, अठारह का बीजांक निकालेंगे तो आठ एक नौ सिंगल डिजिट में। तो इस तरह विकल्प का सहारा लेंगे तो यहाँ पर देखिए निन्यानवे ही होगा, क्योंकि निन्यानवे में नौ नौ अठारह होता है और अठारह का बीजांक नौ आएगा, मतलब दोनों का सेम बीजांक। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दी गई आकृति में कितनी सीधी रेखाएं हैं। यहाँ पर सीधी रेखाएं काउंट करना है। देखिए एक हो गया, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदह, चौदह सीधी रेखाएं हैं। तो यहाँ पर देखिए विकल्प में जाएंगे तो विकल्प डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ से थर्टी फाइव क्वेश्चन ये रीजनिंग के कंप्लीट हो चुके हैं। अब फिफ्टी क्वेश्चन देखिए जीके के बचे हुए हैं, तो जीके के फिफ्टी क्वेश्चन देखेंगे क्रम से। फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प कबड्डी खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर है option first A K F I. Next question, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना रिक्त स्थान में हुई थी। करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट अठारह सौ पचासी में। निम्नलिखित में से कौन एक आणविक अखंड है? करेक्ट आंसर है option fourth argon. Next question, इनमें से कौन अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड दस डिग्री चैनल अर्थात क्रीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षय रोग और टीबी रोग रिक्त स्थान के कारण होता है। करेक्ट आंसर है option D bacteria. Next question, घर्षण के कारण एक दूसरे के संपर्क में दो सतहों की सापेक्ष गति रिक्त स्थान है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी संघर्ष। नेक्स्ट, कोलेरू झील रिक्त स्थान के त्रिकोण में पाई जाती है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सेकंड गोदावरी और कृष्णा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में कितने एंग्लो इंडियन सदस्य मनोनीत किए जा सकते हैं? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट दो। नेक्स्ट, यदि किसी व्यक्ति को दोनों सदन भवन के लिए चुना जाता है तो उस व्यक्ति को घर के वांछित हाल रिक्त स्थान के भीतर काम करने के बारे में सूचित किया जाना चाहिए। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी दस दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोशिका के नाभिक का आविष्कार किसने किया था? करेक्ट आंसर है option D Robert Brown. Next question, Ashok Stambh स्थित है, ये कहाँ स्थित है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सेकंड सारनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक लकड़ी की लुगदी पर रासायनिक प्रतिक्रियाओं द्वारा बनाया गया एक फाइबर है? करेक्ट आंसर है option D rayon. Next question है, रियो पैरालंपिक में 2016 में भारतीय पहली भारतीय महिला पैरालंपिक पदक की पदक विजेता दीपा मलिक ने कौन सा पदक जीता? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सेकंड रजत। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण भारतीय मंदिरों के प्रवेश द्वार को रिक्त स्थान कहा जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट गोपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भविष्य की पीढ़ियों की जरूरतों को पूरा करने की क्षमता को धक्का दिए बिना वर्तमान पीढ़ी की जरूरतों को पूरा करने की क्षमता विकसित करना रिक्त इस वाक्य को क्या समझाता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सतत विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सापेक्ष घनत्व की इकाई क्या है? तो इसकी कोई इकाई नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के निम्नलिखित में से किस लोकप्रिय सुल्तान ने अलाई दरवाजा का निर्माण किया था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्फ का नमक रिक्त स्थान होता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का सबसे बड़ा झरना है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी एंजेल जलप्रपात अर्थात एंजेल फॉल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद में है? करेक्ट आंसर है option first Mundakopanishad. Next question है, ओलंपिक पदक विजेता सुशील कुमार किस खेल से जुड़े हैं? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी कुश्ती से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्मदा नदी किस स्थान से निकलती है? करेक्ट आंसर है option first Amarkantak. Next question, निम्नलिखित में से कौन सा शहर लोहे और इस्पात की दुनिया की राजधानी के रूप में जाना जाता है? करेक्ट आंसर है option first Pittsburgh. Next question, Bharat में किस नदी पर सबसे ऊंचा झरना पाया जाता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर्थ शरावती नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस झरने का नाम जो, जोग या गरसोप्पा झरना है जो कि कर्नाटक राज्य में है।
मौलिक अधिकारों में समानता का अधिकार क्या है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, कानून के समक्ष सभी लोग समान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाबलीपुरम में प्रसिद्ध समुद्र तट का निर्माण किसने किया था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी नरसिंह वर्मन द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिक्त स्थान को धार्मिक स्वतंत्रता दी गई है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी सभी भारतीय नागरिकों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल मिट्टी का लाल रंग रिक्त स्थान के कारण होता है। करेक्ट आंसर है option first ferric oxide. Next question, पहली सार्वभौमिक परिषद कब भरी गई थी? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी अठारह सौ तिरानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र में वैकल्पिक कार्यक्रम का अर्थ क्या है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट दीर्घकालिक योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्तकी की कांस्य प्रतिमा किस मीनार में पाई जाती है? करेक्ट आंसर है option D Mohenjodaro. Next question, शुक्र अपने अक्ष के रिक्त स्थान से रिक्त स्थान तक घूमता है, तो ये पूर्व से पश्चिम, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्मनिरपेक्ष राज्य का क्या अर्थ है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी सुरक्षित। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय अर्थव्यवस्था में प्रयुक्त प्रणाली कौन सी है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी मिश्रित अर्थव्यवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य का राज्यपाल कौन है? करेक्ट आंसर है option C cabinet. Next question, दुनिया का रिक्त स्थान सर्वोच्च शिखर है। करेक्ट आंसर है option D Mount Everest. Next question है, योग के प्रकारों में अर्ध पद्मासन की स्थिति क्या है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी आधा लिली। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि संसद अनुमोदन नहीं करती है तो अध्यादेश की अधिकतम अवधि रिक्त स्थान है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी छह महीने और छह सप्ताह। नेक्स्ट क्वेश्चन, वास्तुकला में पंचायत शैली रिक्त स्थान शब्द से संबंधित है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी मंदिर। Next question, art fist artistic gymnastic किस कंपनी से जुड़ा है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी विश्व चैलेंज कप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य परिषद को रिक्त स्थान भी कहा जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी राज्यों की परिषद। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मुद्रा की मुद्रा की तुलना में मूल्य को रिक्त स्थान कहा जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी विदेशी मुद्रा मुद्रा विनिमय दर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइडर शब्द किस खेल से जुड़ा हुआ है? करेक्ट आंसर है option B kabaddi. Next question, Khajuraho में कंदारिया महादेव मंदिर भगवान रिक्त स्थान को समर्पित है। करेक्ट आंसर है option C Shankar. Next question है, वित्तीय सहायता रिक्त स्थान द्वारा नियंत्रित की जाती है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी रिजर्व बैंक। इस तरह से यहाँ पर पूरे 50 क्वेश्चन जीके कंप्लीट हो गए। यहाँ टोटल 120 क्वेश्चंस पूछे गए थे इस पेपर में और आपको ऑल questions paper चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट बना हुआ है। साथ ही साथ आप लोग Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वहाँ पर प्रत्येक वीडियो का link plus special PDF file उपलब्ध करवा दी जाती है।